नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल A to Z mobile repairing में। आज आप जानेंगे Mi 4a में ग्राफिक्स problem solution हम कैसे कर सकते हैं दोस्तों, हमारे फ़ोन में किस तरह से फॉल्ट्स आ सकते हैं। तो अगर आपका भी सेम प्रॉब्लम में, सेम कंडीशन में फ़ोन है, सेम जगह से ख़राब है, तो आपका भी फॉल्ट इसी तरह से रिपेयर हो सकता है। तो जानने के लिए देखिए वीडियो को लास्ट तक। ये देखिए फ़ोन हमारा वाइब्रेट हुआ, पर डिस्प्ले पे कुछ भी नहीं शो कर रहा, ना ग्राफिक्स ना लाइट। तो अभी एक बार और पास से आपको दिखाते हैं हम। सबसे पहला काम आपको करना ये होता है कि आपको जो डिस्प्ले का जैक है उसे चेक कर लेना है, कहीं से वाटर डैमेज वगैरह हो तो, क्योंकि कस्टमर ने मुझसे बोला हुआ है कि वाटर डैमेज था हमारा फ़ोन, बट फिर भी मैंने डिस्प्ले जैक वगैरह चेक किया तो डिस्प्ले जैक बिल्कुल भी अच्छी कंडीशन में है, कहीं से भी डैमेज नहीं लग रहा, बिल्कुल वेल कंडीशन में है। तो अभी एक बार फिर से हम ऑन करके देखते हैं इसको कि क्या हमारा ग्राफिक्स आता है नहीं आता। फिर से लगाते हैं डिस्प्ले को, नया डिस्प्ले भी हमने लगा के चेक किया हुआ है। तो ये देखिए वाइब्रेट हुआ, पर कोई भी ग्राफिक्स वगैरह नहीं है, कुछ भी नहीं आ रहा डिस्प्ले पे। तो अभी दोस्तों जैसा कि आपने देखा हमारी डिस्प्ले पे कुछ भी इंडिकेट नहीं कर रहा है। तो इसके लिए हमारा डिस्प्ले जैक वगैरह तो हमने आपको दिखा दिया, वो सही है, वेल कंडीशन में है। और डिस्प्ले भी मैंने चेंज कर ली है जैसा कि आपसे बताया हुआ है, फिर भी नहीं हो रहा। तो मैं आपको बताता हूँ, एक बार आपको कुछ इस तरह से भी चेक करना है अपने फ़ोन को। अगर ये मॉडल है आपका फोर ए या फाइव ए कोई भी है, लगभग दोनों एक जैसे हैं, तो आपको सेट को एक बार ऑन कर लेना है। ऑन करके मीटर को वोल्टेज मोड पे लगाना है और आपको इस बूट आईसी के पास, जिसे कि मैं तो बूट आईसी कहता हूँ, ग्राफिक्स आईसी भी लोग कहते हैं, डिस्प्ले आईसी भी कहते हैं, इसके पास के कंपोनेंट्स पर आपको आउटपुट वोल्टेज चेक करने हैं, क्योंकि ये आईसी ऐसे दो वोल्टेज जनरेट करती है जो डिस्प्ले ग्राफिक्स को बनाने में मदद करते हैं। उनके बिना डिस्प्ले ग्राफिक्स नहीं बनती। एक माइनस वोल्टेज होता है, एक पॉजिटिव वोल्टेज होता है, बट यहाँ पर कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है। यहाँ पर जो माइनस में वोल्टेज शो कर रहा है ये इस आईसी पर आने वाला बैटरी पॉजिटिव वोल्टेज है दोस्तों, जो इस आईसी को मिलता है, सिर्फ और सिर्फ वही वोल्टेज आ रहा है। और जो आईसी वोल्टेज जनरेट करती है उनमें से कोई भी वोल्टेज यहाँ पे नहीं बन रहा। तो इसका मतलब यही हो सकता है कि ये हमारी जो आईसी है दोस्तों, ये आईसी हमारी वर्क नहीं कर रही। उसका रीज़न क्या है, वोल्टेज तो यहाँ पर आ रहा है जो मिलता है उसे, उसके बाद भी आईसी वर्क नहीं कर रही, मतलब कि आईसी हमारी ख़राब हो सकती है या आईसी के नीचे पानी हो सकता है। तो कस्टमर ने वैसे भी हमसे बोला हुआ है सेट वाटर डैमेज है। तो आइए सेट को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारा फ़ोन अगर इस कंडीशन में आता है तो सबसे पहले मैं अपनी बूट आईसी को चेंज करूंगा, जिसे मैं ग्राफिक्स आईसी बोलता हूं और बूट आईसी भी मैं खुद बोलता हूं। और जो भी पुराने रिपेयरर हैं वो बूट आईसी ही इसे बोलते हैं। जो न्यू हैं उन्हें बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं है कि बूट आईसी क्या होती है, क्या वर्क होते हैं। तो सेट इस कंडीशन में क्या है, वाइब्रेट हो रहा होता है बट बूटिंग नहीं कर रहा होता, कुछ भी नहीं दिखा रहा होता, इस वजह से हम इसे बूट आईसी भी बोलते हैं। तो अभी मैं कंपोनेंट्स पर शॉर्टिंग वगैरह भी चेक कर लेता हूँ कि कहीं कोई कंपोनेंट शॉर्ट तो नहीं है। हालांकि ये मुझे पहले करना चाहिए था, पर कोई शॉर्टिंग नहीं है यहाँ पे। तो चलिए, यानी कि हमारी आईसी ख़राब हो सकती है। तो मैं क्या करूँगा, इसका जो सोल्डर वायर है आईसी का साफ़ कर लूँगा आयरन और पेस्ट की मदद से। और उसे साफ़ करने के बाद आपको ज़रूरत होगी एक नई आईसी की या फिर ओल्ड आईसी, बट वर्किंग होनी चाहिए वो आईसी आपकी। तो मैं अपने दूसरे पीसीबी से निकालता हूँ एक आईसी को और यहाँ पर लगाता हूँ अपने बोर्ड में, जिसमें कि हमारे बोर्ड में प्रॉब्लम है डिस्प्ले ग्राफिक्स की, डिस्प्ले नहीं आ रहा, किसी भी प्रकार का कोई डिस्प्ले शो नहीं कर रहा यहाँ पे। तो देखते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी आईसी को लगा लेते हैं यहाँ पर, और आईसी लगाने के बाद चेक करेंगे कि क्या कंडीशन होती है हमारे फ़ोन की। और इस वीडियो को लास्ट तक और पूरा ज़रूर देखें दोस्तों। यहाँ वीडियो में थोड़े से ट्विस्ट आने वाले हैं, कुछ गलतियाँ हैं लोगों की। जो भी यहाँ फ़ोन ये कहे पहले कहीं रिपेयर होने गया हुआ था ये फ़ोन किसी रिपेयरर के पास, उसने क्या किया इस फ़ोन के साथ, या लोग क्या करते हैं रिपेयरिंग करने के दौरान या रिपेयरिंग करने के बाद, जो भी है अगर नहीं रिपेयर कर पाते तो कुछ इस तरह से भी हो जाता है काफ़ी बार। तो देखते हैं, सबसे पहले अपनी आईसी को लगाते हैं और फिर चेक करते हैं अपने फ़ोन को कि क्या हुआ फ़ोन हमारा जब हमने आईसी निकाल कर लगाई और ऑन किया तब। जैसा कि कस्टमर ने हमसे बोला हुआ था दोस्तों यहाँ पर कि सेट वाटर डैमेज है, तो उसके अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगा कि ये आईसी ख़राब हो सकती है। मैक्सिमम टाइम पानी जाने से ये आईसी दिक्कत कर जाती है, प्रॉब्लम कर जाती है बहुत सारे मॉडल्स में, बहुत सारे सेटों में। तो अभी सेट को पैक कर लेते हैं और चेक करते हैं दोस्तों। यहाँ पर जो मुझे नई नई प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा वो भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर। तो सबसे पहली प्रॉब्लम्स जो प्रॉब्लम हमारी यहाँ पर आई कि आईसी लगाने के बाद सेट तो हमारा बूट हुआ, डिस्प्ले भी आई, बट एमआई लोगो पे हमारा फ़ोन रिस्टार्ट होने लगा।
तो दोस्तों ये क्या हो गया, अब ये जो मसला है, ये इसकी जो प्रॉब्लम है, ये कहाँ से सॉल्व हुई हमारी, कैसे हुई, आगे बताते हैं वीडियो में आपको कि जो इसका एम आई लोगो पर रिस्टार्ट होना किस वजह से था, क्या रीज़न था, क्या कारण था। तो यहाँ पर मैंने जो है बैटरी भी चेंज की, मुझे लगा, मैंने चार्जर भी प्लग इन किया और बैटरी भी चेंज की, बट कोई भी सोल्यूशन नहीं हुआ दोस्तों। हमारा फ़ोन एम आई लोगो पर रुका रहा, या एम आई लोगो पर जैसा कि कहें कि रिस्टार्ट होता रहा लगातार। चार्जर प्लग इन करने के बावजूद भी एम आई लोगो से आगे नहीं गया हमारा फ़ोन, उसी पर बंद चालू बंद चालू होता रहा। तो इस कंडीशन में फिर से मैंने जो है बैटरी वगैरह चेंज की, उसके बाद भी हमारा सेट नहीं हुआ। दूसरा बैटरी भी लगा के हमने देखा, तो आपको भी दिखा देते हैं यहाँ वीडियो में कि दूसरी बैटरी से भी हमारा सेम प्रॉब्लम था। उसके बाद हमने इसे फ्लैश भी किया दोस्तों। फ्लैश करने के बाद भी ये फ़ोन जो है हमारा उस बैटरी से ऑन नहीं हुआ जो कि हमारी इस बोर्ड में लगी हुई थी। वो हमारी बैटरी जो है कुछ प्रॉब्लम कर रही थी, और उसका क्या प्रॉब्लम था, क्यों वो प्रॉब्लम कर रही थी, हालांकि बैटरी हल्की सी फूली थी। जब हमने फ्लैश किया था हमारा जाके फ़ोन कुछ इस तरह से दोस्तों ऑन हुआ यहाँ पर, लेकिन फिर भी हमारी जो प्रॉब्लम थी कुछ ना कुछ आगे बनी रही। वो क्या थी दोस्तों, यहाँ पर बैटरी टेम्परेचर टू लो करके फ़ोन ऑफ हो जा रहा था। उसका रीज़न ये था, देखिए यहाँ पर बी एन तीस लगनी थी इस सेट में बैटरी, और किसी कारीगर ने, किसी रिपेयरर ने यहाँ पर बी एन चौंतीस लगा रखी है। और ये कौन कर सकता है, यानी कि ये फ़ोन जब भी वाटर डैमेज होने के बाद कहीं रिपेयर होने गया है उसने किया होगा, क्योंकि कस्टमर तो कर नहीं सकता। तो कुछ ऐसा तो <clears throat> अभी देखते हैं जो मुझे सामना करना पड़ा इसमें बैटरी की वजह से। मैंने नोटिस नहीं किया पहले इस चीज़ को, जब भी वो टेम्परेचर टू लो आया उसके बाद मैंने बैटरी की सप्लाई बोर्ड की पीसीबी की चेक की, उसके बाद मैंने जो है बैटरी देखा तो इसमें बी एन चौंतीस लगा हुआ था, जबकि इसमें बी एन तीस होना चाहिए। <clears throat> तो ये सारा कुछ मामला था इस वीडियो में दोस्तों। तो ये चीज़ हम अपने दोस्तों से कहना चाहेंगे, भाई ये कुछ गलत काम आप ना करें तो ज़्यादा ठीक है, और कुछ करें भी आप ख़राब बैटरी लगाते हैं अगर फ़ोन में किसी के, तो कम से कम सेम नंबर का तो लगाएं, जिससे कि आपकी भी चोरी ना पकड़ी जाए और आप कहीं पर भी गलत साबित ना हो।
और सामने वाले किसी को भी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि यहाँ पर मुझे थोड़ा सा समय ज़्यादा लग गया फ़ोन को रिपेयर करने में, पाँच से दस मिनट, क्योंकि मैं थोड़ा सा उलझा रहा इसमें, क्योंकि हमारा फ़ोन टू लो टेम्परेचर पे ऑफ हो रहा था और मैंने बैटरी कनेक्टर वगैरह सप्लाई वगैरह चेक की, बीच में वो वीडियो हमने कट कर दिया था और अंत में देखा कि ये बैटरी का इशू था और हमने पीछे से बैटरी मांगी अपने शिष्य से, चेले से, तो उसने भी बी एन चौंतीस देखी और बी एन चौंतीस दे दी, तो सेट हमारा सेम रहा जस का तस। बाद में मैंने ही नोटिस किया कि ये तो फोर ए है, फाइव ए का बैटरी कैसे लग सकता है इसमें। तब जाके वो भी तब मैंने नोटिस किया जब मैंने इसका जो है पीसीबी पे बैटरी कनेक्टर का वे सारा कुछ चेक कर लिया, जब ओके था सारा कुछ, उसके बाद मैंने उससे बोला कि भाई बी एन तीस नहीं, बी एन चौंतीस नहीं, बी एन तीस दे, क्योंकि ये फोर ए है। फिर मैंने फ़ोन पलटा चारों तरफ से देखा, तब जाके मुझे समझ में आया था कि ये फोर ए है जब तो कैसे लग सकता है, क्योंकि मेरे पास ओपन फ़ोन आते हैं दोस्तों, खुले हुए मैं ओपन नहीं करता। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बार आपका फिर से धन्यवाद वीडियो को लास्ट तक और पूरा देखने।